दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। तो गाइज़ आज का टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, क्योंकि आज मैं अपने भाइयों के लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक ले आया हूँ कि life as a civil engineer. क्योंकि अगर आप स्टूडेंट हो या फ्रेशर हो तो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, क्योंकि अभी जैसे ही आपकी बीटेक कंप्लीट होगी, जहाँ अभी आप घर पे बैठे हो आपको कोई जॉब नहीं मिल रही, तो ये चीज़ें आपको फ्यूचर में फेस करनी है। तो वही मैं बताऊंगा कि life as a civil engineer in the sense कि मतलब फील्ड पे जाके आपकी कैसी लाइफ होने वाली है। तो इस वीडियो से आप डीमोटिवेट नहीं होना कि एक मतलब इसको ले लो कि ये मोटिवेशन ही दे रहा हूँ, क्योंकि आपको इस चीज़ के लिए प्रिपेयर होना है इन फ्यूचर। क्योंकि जो चीज़ें मैं बताऊँगा आज वो सब आपको आगे जाके फेस करने वाली पड़ेंगे। मतलब अगर मैं बात करूँ सबसे पहले रिस्पॉन्सिबिलिटी की, तो अगर आप Civil Engineer हो तो काफ़ी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके कंधों पे आ जाती है। मतलब इन द अगर पहले पहले पास्ट में देखा जाए तो बोला जाता था कि जो Civil Engineer है तो उसको मिलिट्री इंजीनियर भी बोला जाता था, क्योंकि सेम हमारे सोल्जर की तरह ही हमें काम करना पड़ता है। अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करूं तो सबसे पहले आपके अंडर होगा सुपरवाइज़र, उसके अंडर होगी लेबर। तो काफ़ी लोगों को आपको साथ लेके चलना पड़ता है, उनकी सेफ्टी की जिम्मेवारी आपकी, बाकी जो प्रोजेक्ट रहेगा आपका वो लाख या दो करोड़ों में होगा, तो उसकी टोटल रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होगी। बनाने में इतना खर्चा नहीं आता, अगर थोड़ी भी गलती हो गई उसको तोड़ने में उससे डबल ज़्यादा खर्चा आता है। तो सब देख के आपको चलना पड़ता है। एक ये रिस्पॉन्स रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात हुई। दूसरी आई हमारी जॉब की, मतलब एक काफ़ी ज़्यादा टफ जॉब है, इन्वायरमेंटल कंडीशन पे आपको काम करना है। आपको कभी-कभी 45 डिग्री टेम्परेचर पे भी काम करना पड़ेगा और कभी-कभी आपको माइनस में भी जाके काम करना पड़ेगा। और आपकी स्टार्टिंग में जो टाइमिंग रहेगी 13 से 14 घंटे मिनिमम आपको काम करना ही करना पड़ेगा। और अगर बाई चांस कुछ कंक्रीटिंग वगैरह या कुछ बड़ा वर्क आया तो आपको वो 24-24 घंटा भी काम करना पड़ता है। और इस काम के लिए आपको अगर देखा जाए तो ज़्यादा कुछ ज़्यादा सैलरी नहीं दी जा रही है। सैलरी हमारी कितनी है, 10 से अठारह हज़ार रुपया फ्रेशर को अभी सैलरी दी जा रही है, और उससे काम लिया जा रहा है उससे 4 गुना ज़्यादा का। तो ये काफ़ी ज़्यादा मतलब देखा जा रहा है कि कोई Civil Engineer होके भी मतलब उतनी रिस्पेक्ट या उतना जो सैलरी होना चाहिए वो चीज़ें नहीं मिल रही हैं एज ए Civil Engineer. अगर तीसरी बात करें तो उस बंदे की सोशल लाइफ बिल्कुल ख़त्म हो जा रही है। अगर आप Civil Engineer हो, जब फ्रेशर आप साइट पे जाओगे तो आपको ये चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी कि आपकी सोशल लाइफ ही ख़त्म हो जाएगी। सुबह 8 बजे जाओगे, रात को 10-11 बजे पहुंचोगे, आते ही नहा धो के सोना सो के ख़त्म। मतलब उसमें आपकी सोशल लाइफ बिल्कुल ज़ीरो, ना आप अपनी फैमिली को टाइम दे पाओगे, मतलब फैमिली टाइम ज़ीरो। तो ये कोई ईजी काम नहीं है Civil Engineer होना। अगर देखा जाए रिस्क, रिस्क की बात, मतलब जैसे अब मैंने सोल्जर की बात की अभी पीछे में कि सोल्जर जैसी लाइफ है, तो वैसे ही अगर देखोगे कि साइड पे रिस्क इतना ज़्यादा है, जो भी वर्क चल रहा है, अगर द ट्वेल्थ फ्लोर है आपका Construction का, तो वहाँ वॉल्स नहीं है, तो वहाँ जाके आपको काम करना पड़ेगा।
शार्प टूल्स हो गए, स्टील हो गया, जो भी है, तो काफ़ी ज़्यादा रिस्की लाइफ ऊपर हो सकती है। सामने आप देख रहे हो अभी कितना मतलब ये अपना ट्वेल्थ फ्लोर है, इस पर हमारा काम चल रहा है, तो इस पर कितना ज़्यादा रिस्क हो सकता है, बहुत ज़्यादा रिस्क होता है इस जॉब में। दूसरी चीज़ जो टफ है इस मतलब जॉब में वो है जब आप एज ए फ्रेशर आपको एक तो पहले जॉब नहीं मिलेगी, क्योंकि मैं मैसेजेस देख रहा हूँ, टेलीग्राम हो गया, व्हाट्सएप हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, तो यही मैसेज आ रहे हैं कि सर पॉसिबल हो हमें नौकरी दो, कोई मतलब सैलरी की नीड नहीं है, ऐसे हमें काम करने दो। तो क्यों इतना? क्योंकि आपके पास डिग्री है, आपके पास अगर नॉलेज है, सब है, तो इतना रिक्वेस्ट करने की ज़रूरत किसी को नहीं है, क्योंकि बीटेक इंजीनियर होना कोई छोटी बात नहीं है। बस आपको क्या थोड़ा कॉन्फिडेंस रखना है, थोड़ा मोटिवेट रहना है, तो आपको जॉब पक्का मिलेगी। और मैंने जैसे आज का जो टॉपिक था हमारा life as a civil engineer, तो एक दिक्कत और आती है जब आप किसी भी कंपनी में जाओगे जैसे, तो आपको क्या है वहाँ पॉलिटिक्स देखने को मिलेगी। जो आपके सुपीरियर होंगे, सीनियर होंगे, वो आपको दबाने की कोशिश करेंगे, या पॉलिटिक्स चलेगी कि वो काम नहीं करता है, ये है वो है, ये चीज़ें भी आपको फेस करनी पड़ेगी जाके। और ये कोई ईजी नहीं है हैंडल करना, कोई कोई हैंडल कर पाता है, बाकी ये काफ़ी ज़्यादा टफ होता है ये चीज़। तो अगर आपको अपने एक्सपीरियंस से कहूँ तो आपको पहले करना क्या चाहिए, जब भी आप मतलब किसी भी कंपनी या कॉन्ट्रैक्टर लाइन में घुसते हो तो करो, कोई दिक्कत नहीं है, चौदह घंटे पंद्रह घंटे जितना काम होता है करो। एक्सपीरियंस दो साल का एक्सपीरियंस आपके लिए ज़रूरी है। अगर आपको किसी रेपुटेटेड कंपनी में जाना है तो उसके लिए भी दो साल का एक्सपीरियंस ज़रूरी है। अगर आपको खुद का कोई कंस्ट्रक्शन काम शुरू करना है उसके लिए भी दो साल ज़रूरी है। और वो दो साल आप मज़े से निकाल दोगे, क्योंकि आपको अगर लाइफ में कुछ करना है तो मैं बोलता हूँ तेरह चौदह घंटे या पंद्रह घंटे काम करो, क्योंकि इसी के बाद से ही आपकी जर्नी स्टार्ट होगी। अगर आप कुछ अच्छी कंपनी में भी जाते हो तो आपका ये सब चीज़ें बेटर हो जाएंगी, जो ऐसे सब आएगा, सोशल लाइफ आएगी, फैमिली आएगी, टाइम आएगा, सब आता है। और अगर आप कोई कॉन्ट्रैक्ट शुरू करोगे, कॉन्ट्रैक्टर बनोगे, लेबर कॉन्ट्रैक्टर या जो भी, तो उसमें भी आपका सब बैलेंस हो जाएगा अगर आपने ये दो साल अच्छे से किए हुए हैं। तो गाइज़ ये था आज का टॉपिक हमारा as life as a civil engineer. आज का वीडियो कोई बनाने का ये मतलब नहीं था कि आप डीमोटिवेट हो कि ये ये होते हैं, ये ये चीज़ें इतना बता रहे हैं सर कि इतना घंटा काम करना पड़ता है, सैलरी नहीं है, ये नहीं है, तो ये चीज़ है, लेकिन आपको इसको बदलना पड़ेगा, आपको इसको फेस करना पड़ेगा। तो इसके लिए आप प्रिपेयर रहो, क्योंकि अगर आप जाते ही देखोगे ये चीज़ें तो आप डीमोटिवेट होके छोड़ दोगे जॉब कि नहीं मेरे को करनी ही नहीं है, ये अच्छा ही नहीं है। तो इसलिए मेरा वीडियो बनाने का मकसद था कि आपको थोड़ा पता चले कि अभी साइट पे क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इसको शेयर करो अपने दोस्तों के साथ और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। Thank you.